Hello my dear student, today we are going to study about crop production and management. So without further ado, let's get started. So बच्चों, इस तॉपिक में हमें पहले ये समझना है कि crop क्या होता है? तो बच्चों, जब एक प्लांट को एक फिल्ड में उगा दिया जाता है, उसे कहा जाता है crop. For example, अगर आप एक जगह पे टमाटर के बहुत सारे पौधे लगा देंगे, तो आप कहेंगे कि यह टमाटर का crop है. उसी तरह अगर मैं ओक्रा का बहुत सारा प्लांट्स एक जगह पे लगा दूँ, तो मैं कहूंगी यह ओक्रा का field है, crop field है. Okay, so I think आपको crop क्या है, यह clear हो गया होगा? So students, in India, according to the climatic conditions, the crop is basically categorized into two types. One is kharibe and another is rabhi. Okay, kharibe crop एक होता है, और एक होता है, rabhi crop. Okay, and the kharibe crops can be grown in rainy season and from June to September, whereas rabhi crops can be grown in winter season from October to March. Okay, तो बच्चों, अगर हम kharibe crops के कुछ examples की बात करें, तो वो हो गया cotton, mage and paddy. Paddy मतलब जो धान होता है, वो. Okay, and next, अगर हम rabhi crops की कुछ examples के बारे में बात करें, तो वो होगा pea, mustard, gram and weeds. Okay, next, we are going to study about agricultural practices. तो बच्चों, agriculture वो ब्रांच होती है, जहाँ पे हम खेती बाड़ी के बारे में बढ़ते हैं कि कैसे crop को जादा से जादा उगाया जाए. और अगर हम बात करें agricultural practices की, तो यहाँ पर हम जानेंगे की कौन-कौन सी चीजों का use करके अच्छी cropping की जा सकती है. And student, these are the step-wise activities done by the farmers. So, there are seven agricultural practices. First one is preparation of the soil. यानि कि बच्चों, पहले हमें खेती बाड़ी करने के लिए उस मिट्टी को prepare करना पड़ेगा. क्यूंकि बच्चों, ऐसा तो नहीं होता न, कि जहाँ आपको एक field मिल जाए, और वहाँ पर आप कुछ seed को अगर फैक दो, तो वो seed grow कर जाए, ऐसा तो कभी हमने नहीं देखा. क्यूंकि यहाँ पर जो मिट्टी होती है न, वो काफी सक्त होती है, टाइट होती है, उसके उपर seed sow करोगे तो वो उग नहीं पाएगा. तो बच्चों, पहले हमें soil को lose करना पड़ेगा, उसके बाद वहाँ पर जो सारे सक्त मिट्टी थे, उसको हमें थोड़ा सा धीला करना पड़ेगा, और इस soft करने वाले process का नाम है, tealing और plugging. इस process को करने के लिए हमें तीन चीजों की जरूरत होती है, जो की है, plug, hoe and cultivator. तो plug और hoe जो होते हैं, इसको जानवरों की मदद से किया जाता है, and जो cultivator होता है, उसको हम tractor की मदद से चलाते हैं, जिससे की हमारा काम बहुत ही आसान हो जाता है, और कम टाइम में complete हो जाता है. तो बच्चों, अगर हमें tilling and plugging का process है, जल्दी करना है, तो क्या करेंगे हम? हम cultivator का use करेंगे. अब आता है हमारा second step, जो की है sowing. इसके लिए पहले हमें अच्छी quality के seed लेने होंगे, उसके बाद हमें उसको sow करना होगा, जिसको मिट्टी में sow करने के लिए हम use करेंगे seed drill का, जिसके कारण जो seed है वो एक particular distance में रहेगी, जिसकी वज़त से उनके growth में कुछ problem नहीं आएं बट पुराने जमाने में कुछ traditional methods का use क्या जाता था, जिसमें animals का use क्या जाता था, या फिर खुदे से seed sow कर दिया जाता था, अब sowing के बाद हमारा next step होता है, adding of manure and fertilizers, तो बच्चों हमने seeds को तो sow कर दिया, अब उनको चाहिए nutrients, so now we have to add some substances in the form of nutrients to initiate the growth of plants, okay, जिने कहा गया है manure and fertilizers, तो बच्चों, manure जो है, अगर आप उसे जादा मात्रा में भी डालोगे plants को, तो कुछ नहीं होगा, बट अगर आप fertilizers को जादा मात्रा में यूज करते हो, तो उस जगा की जो soil है, वो अपना fertility को loss कर देती है, fertilizers का एक example है NPK, which is nitrogen, phosphorus, potassium, और जो manure होता है, उसको decomposition के process के थुरू बनाया जा सकता है, for example, vegetable waste हो गया, cow dung हो गया, etc. अब इसके बाद हमारा four number का step है, that is irrigation, तो बच्चों, अभी seeds से plants भी आने सुरू हो गये हैं, अब हमारे जो plants हैं, उनको पानी की ज़रूरत आन पड़ी है, तो अभी हमें कुछ methods का use करके उनको पानी देना पड़ेगा ना, तो इसके लिए हम use करते हैं, दो तरह के method, जो की है drip irrigation and sprinkler irrigation, तो बच्चों, पहला वाला जो है drip irrigation, उसमें pipes का use किया जाता है, जिनमें छोटे-छोटे holes कर दिया जाते हैं, और उन holes की वज़ज़ से जो water होता है, वो directly जाकर वो plant के root में ही drop by drop गिरता है, ओकी, and next बात करते हैं हम sprinkler irrigation की, sprinkler irrigation जो होता है, वो basically पहाड़ी area में जादा तर देखने को मिलता है, इसमें क्या होता है ना, एक pipe में rotating nozzle होता है, जिसमें water field के चारो तरफ spray होता है, तो यह था हमारा irrigation, step number 5 which is weeding, तो बच्चों, weeding आया है, वो एक word weed से, जो की, एक तरह के unwanted plants होते हैं, जो हमारे crop के side में उख जाते हैं, और हमारे crop को, जो nutrition चाहिए होता है, वो उनको नहीं मिल पाता, क्योंकि ये वाले जो weeds होते हैं, वो सारा nutrition absorb कर जाते हैं, तो इस weed को remove करने वाली process है, weeding, जिसके दो techniques होते हैं, One is by the use of खुर्पी, इसमें आपको क्या करना होता है, खुद जाके, हास से खुर्पी का use करके, weeds को one by one निकालना पड़ता है, Next है, weedicides, weedicides क्या होता है, ये basically कुछ chemicals होते हैं, जिनका spray करके, आप उन weeds को kill कर सकते हो, Next is step number 6, which is harvesting, जिस process में हम mature crop को काटते हैं, उसको कहेंगे हम harvesting, इसको करने के लिए एक machine होती है, जो है combine, combine, threshing करती है, मतलब, जो छिल का grain को covered किया होता है, उसको हटाती है, but, जब छोटे area में grain को काफ से remove किया जाता है, वहाँ पर use किया जाता है, winnowing, Next is storage, तो अब हमें insects और pests से protect करके अपने grains को granary में रखना होता है, silos में भी हम अपने grains को store कर सकते हैं, जिसमें पहले grains को रखने के बाद कुछ chemical का spray किया जाता है, ताकि grain को insects और pests से कुछ नुकसान ना पहुँचे, बट जब हम grain को घर में ही रखे हैं, तब हम dried neem leaves का वी यूज करते हैं, grain को pest से protect करने के लिए, I hope आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा, Thanks for watching, do like, share and subscribe for more videos.